हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका Kairavi एंड फैमिली के एक नए ब्लॉग में। हम लोग काफ़ी दिनों से व्लॉग नहीं शूट कर पा रहे थे, मैं थोड़ा बिजी था, ऑफिस थोड़ा ऐसे ही चल रहा था, तो इस वजह से मैं शूट नहीं कर पाया। तो आज कल शाम, हालांकि जब मैं ऑफिस से आ रहा था तो मुझे बाबा Bhimrao Ambedkar की प्रतिमा दिखी, जिसका आज ऑफिस में एक्चुअली अनावरण हो रहा होगा रिफाइनरी टाउनशिप में। तो मुझे लगा कि बाबा Bhimrao Ambedkar के बारे में कुछ अच्छे से कुछ बात करनी चाहिए, बताना चाहिए। ज़्यादातर जयंतियाँ बहुत अच्छे से मनाई जाती हैं ऑफिस में, जो महान आदमी रहे हैं हमारे, तो उनके बारे में लोगों को पता होना, जागरूक होना बहुत ज़रूरी है। समाज में उनको इतने अच्छे से क्यों देखा जाता है, ये हम हर एक आदमी को पता होना चाहिए, खासकर जो इंडिया में रह रहा है उसको तो बिल्कुल पता होना चाहिए कि बाबा, बाबा Bhimrao Ambedkar ने हमारे देश के लिए क्या दिया है। तो सबसे पहले उनका जन्म जो हुआ था वो हुआ था 1891 में, 14 अप्रैल 1891 को हुआ था। मध्य प्रदेश के एक मऊ डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। और उनका जो जाति था वो महर जाति था, जो शेड्यूल कास्ट में आता है, एससी में आता है। बाबा साहिब के बारे में अगर आगे बात करें तो उनका जो जीवन था वो काफ़ी कठिनाइयों से भरा हुआ रहा, क्योंकि उन्होंने जब अपनी शुरुआती पढ़ाई शुरू की, ऐसा एक मतलब घटना है उनके बारे में, जब वो स्कूल जाते थे उनके भाई के साथ, तो वहाँ पे उनको क्लासरूम में सबसे अलग एक कोने में बिठाया जाता था, क्योंकि शेड्यूल कास्ट से आते थे, दलित से, दलित जो कास्ट थी उससे आते थे। और उनके यहाँ तक कि बोला जाता है कि उनके लिए पानी का एक अलग मटका रखा जाता था, और उस पानी के मटके को यहाँ तक कि वो छू नहीं सकते थे। उनका जो चपरासी होता था स्कूल का, वो आता था, वो पानी पिलाता था उनको, और अगर किसी दिन चपरासी नहीं आया तो उनको पूरे दिन प्यासा रहना पड़ता था। तो ये एक घटना थी उनकी। तो ये बहुत छोटी-छोटी उम्र में ये चीज़ें होती थी, एक बच्चा देखता है तो बड़ा बेकार लगता है। तो एक ये घटना थी। और आगे की घटना की बात करें तो उनको जो पब्लिक के पानी पीने की जगह होती थी, पहले होती थी ना, कुएं होते थे, कुछ नदियाँ होती थी, उन जगहों पे भी अलाउड नहीं था, उनको मना कर दिया जाता था। जो आ, मैं कहूँगा कि बहुत बेकार जीवन के दिन उन्होंने देखे ये सब चीज़ों के लिए। अगर आपको किसी पब्लिक प्लेस पे जाने से मना कर दिया जाए बगैर किसी वजह के, जो कि आपका अधिकार है, उससे मना कर दिया जाए, तो बड़ा बेकार लगेगा। तो उन्होंने ये दिन भी देखे। आगे एक और घटना है उनकी, जब वो 5 साल के थे तो कोई नाई उनके बाल नहीं काटता था, मना कर देते थे, तो मजबूरन उनको अपनी बहनों से अपने टेढ़े मेढ़े बाल कटाने पड़ते थे। तो ये सब चीज़ें थी जो बाबा साहेब ने देखी, और आगे इन्हीं चीज़ों से प्रेरित होकर वो बहुत बड़े आदमी में तब्दील हो जाएंगे। ये हम उनको देखेंगे समय के साथ कैसे आगे बढ़ते हैं। आ, उनकी शादी 1907, 1907 के आसपास आ, की कर दी जाती है। वो भी रोड साइड एक सैड होते हैं ना पड़े, उनमें उस, उनकी शादी कर दी जाती है। उसके बाद <clears throat> पढ़ने में काफ़ी अच्छे थे, तो पढ़ने में अच्छे होने की वजह से बड़ौदा के महाराजा सयाजीराव थर्ड, जो कि लगभग नाइनटीन हंड्रेड के आसपास उनका शासनकाल था बड़ौदा में। उन्होंने उनको स्कॉलरशिप दे दी। पढ़ाई को बहुत प्रमोट करते थे जो बड़ौदा के महाराजा हैं, तो उन्होंने प्रेरित होकर उनको विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलरशिप मिल गई उनको। तो इससे अंबेडकर को बहुत फ़ायदा हुआ और उन्होंने छः साल के अंदर मात्र 1913 तक एमए, पीएचडी और आपके इकोनॉमिक्स में डिग्रीज, लॉ, ये सब पूरा कंप्लीट कर लिया फॉरेन से। कोलंबिया यूनिवर्सिटी से उन्होंने अपनी एमए और पीएचडी की डिग्री हासिल की। उसके बाद लंदन कॉलेज ऑफ इकोनॉमिक्स में भी उन्होंने इकोनॉमिक्स की कुछ डिग्री हासिल की, है ना। और वहाँ से क्योंकि इनका जो बड़ौदा में महाराजा थे उनके साथ उनका एक अनुबंध था कि वहाँ से पढ़ने के बाद आएंगे तो यहीं पे आप अपनी सेवाएं देंगे। तो 1913 में वो वापस आए। उसके बाद उन्होंने अप इन यहाँ जो सेक्रेटेरिएट थी महाराजा सयाजी राव की, उसको ज्वाइन कर लिया एक नौकरी की तरह और आगे अपनी सेवाएं शुरू कर दी। लेकिन ज़्यादा दिन तक यहाँ पे भी उनको वो डिस्क्रिमिनेशन, मतलब छुआछूत समझ के, अनटचेबल दलित समझ के उनको छोड़ा नहीं गया। यहाँ पे भी आ, उन उनको रहने के लिए एक कमरा तक नहीं दे, देता था कोई आदमी। तो एक कहानी थी कि पारसी के यहाँ वो रहते थे, एक पा, पारसी नाम रख के पारसी के यहाँ रहने लगे। लेकिन जब पारसी हॉस्टल में रहने लगे उसके बाद पारसियों को पता चला कि ये तो अनटचेबल है, दलित है, तो उनको गाली गुफ्तार करके बाहर निकाल दिया गया, है ना। यहाँ तक कि बड़ौदा के महाराजा सयाजी राव भी उनको रहने के लिए अकोमोडेशन नहीं दे, दे पाए, क्योंकि उनको डर था कि लोगों से आ, मतलब प्रतिशोध होगा, लोग प्रतिशोध करेंगे इस बात का, क्योंकि समाज में कुछ ऐसी मान्यताएं थीं कि भाई ये नहीं करना है, वो नहीं करना है। तो इस चीज़ से उनको बहुत ठेस पहुंची। उसके बाद वो मुंबई चले गए प्रोफेसर की तरह, वहाँ पे उन्होंने ज्वाइन कर लिया एक कॉलेज। वहाँ पे जाने के बाद भी <clears throat> ज़्यादा दिन तक वो इस चीज़ से अछूत नहीं रह पाए और ये वहाँ पे भी उनको फेस करना पड़ा। तो ये सब चीज़ें थी बाबा भीमराव अंबेडकर के जीवन से जुड़ी हुई, जो कि उन्होंने देखी। एक बच्चे से लेके एक पढ़े लिखे इंसान होने के बावजूद भी उन्होंने समाज में चीज़ें देखी। तो उनको लगा कि हिंदुइज्म में, मतलब हिंदू में बहुत बड़े रिफॉर्म की ज़रूरत है, मतलब हिंदू के जो ट्रेडिशन है इन सब चीज़ों को बदलने की ज़रूरत है, अच्छे बनाने की ज़रूरत है। तो इसीलिए इस सब को देखते हुए उन्होंने शुरू किया हिंदू हिंदुज़म को सुधारने के मूवमेंट। तो इस मूवमेंट में देखा जाए तो सबसे पहले आता है 1927 में जो मनुस्मृति थी। मनुस्मृति एक हिंदू की, हिंदुओं की मतलब हिंदू रिलीजन की एक बहुत पुरानी बुक कह सकते हैं आप, जिसमें लॉज हैं, उसमें वर्णाज लिखे हुए हैं, चार वर्ण कैसे आ, हम लोगों को चार भागों में रखा जाता था। जैसे कि सबसे ऊपर काम करने वालों को मनुस्मृति यहाँ तक कि ये बोलती है कि जो काम है वो अपने प्राकृतिक रूप से लोगों को मिलता है, मतलब जैसे आदमी पैदा होता है वो काम के अनुसार जाना जाता है। जैसे कि ब्राह्मण के यहाँ पैदा हुआ, पुरोहित के यहाँ पैदा हुआ तो वो पुरोहित का काम करेगा, पढ़ने लिखने का, हवन कराना, मंत्र पढ़ना, ये सब का काम करेगा। और क्षत्रिय, क्षत्रिय के यहाँ पैदा हुआ तो उसको मतलब युद्ध के कामों में, सुरक्षा के कामों में यूज़ किया जाएगा। और वैश्य के यहाँ बिजनेस, मतलब जो व्यवसाय के कामों की देखभाल करेगा। और जो शूद्र लोग होते थे उन पे खेती वगैरह का काम कराया जाता था, मतलब जो नीचे दर्जे के काम थे वो कराए जाते थे। पर मनुस्मृति में कहीं भी ये नहीं लिखा कि कोई दलित नाम की भी चीज़ होती थी, अनटचेबल्स कुछ होते थे। अनटचेबल मतलब जिनके साथ छुआछूत रखा जाए, ऐसा कुछ नहीं होता था। ये गांधी जी भी बोलते हैं कि मनुस्मृति जो है उसमें ये सब चीज़ नहीं है, वो प्राकृतिक तरीके से लोगों को काम के आधार पे बांटा गया है और वो नेचुरली होता है, हम नहीं बांटते उसको। वो जैसे कि मान के चलिए क्षत्रिय के यहाँ कोई पैदा हुआ तो वो लड़ाई का ही काम करेगा, तो ऐसे करके उन्होंने बोला कि ये अपने आप ही प्राकृतिक रूप से होता है। लेकिन फिर भी बाबा साहब को ये लगा कि ये मनुस्मृति या फिर कास्ट सिस्टम की जो जड़ है वो मनुस्मृति ही है, इसलिए उन्होंने अपने विरोध प्रदर्शन में, पहला विरोध प्रदर्शन जो था हिंदू रीति रिवाजों को, मतलब हिंदू धर्म में कुछ परिवर्तन लाने के लिए, रीति रिवाज नहीं कहूँगा, धर्म में कुछ अच्छे परिवर्तन लाने के लिए जो पहला स्टेप था वो यही था कि उन्होंने 1927 में मनुस्मृति को जला दिया। ठीक है, मनुस्मृति दहन दिवस भी बोलते हैं उसको। अच्छा ठीक है, तो नेक्स्ट था एक महाड़ सत्याग्रह हुआ, इन्होंने जो किया। महाड़ इसलिए किया क्योंकि जो आपके दलित लोग थे इन लोगों को पब्लिक प्लेसेस जैसे कि कुआं हुआ और आपका धर्मशालाएं हुई जो पब्लिक की होती हैं, है ना, उन जगह पे जाने से रोका जाता था। इसलिए इस विरोध प्रदर्शन में इन्होंने बहुत ज़्यादा संख्या में दलितों के साथ मिलके एक पब्लिक प्लेस पे जाके पानी पिया, मतलब किसी कुएं से पानी पिया सब लोगों ने मिलके। या तो इससे हुआ ये कि जो अपर कास्ट हिंदूज थे, जो भी होते हैं अपर कास्ट हिंदूज, उन लोगों ने इसका बहुत विरोध किया, उन लोगों को बहुत बुरा लगा कि ये तो दूषित हो गया भाई पानी। इसलिए उन्होंने फिर वहाँ उसको पवित्र करने के लिए हवन किए, मंत्र पढ़े। उसमें बोला जाता है कि गौमूत्र या दूध वगैरह से उसको पवित्र किया गया। तो ये कुछ कुरीतियाँ थी, मैं कहूँगा डेफिनेटली ये कुरीतियाँ थी। अच्छा, इसके बाद जो बाबा साहेब अंबेडकर है उन्होंने क्या किया था, दलितों के लिए उन्होंने ये काम किया कि इलेक्टोरल, जो आपकी सेपरेट इलेक्टोरल होते हैं, मतलब वोट डालने का सिस्टम। पहले क्या होता था, मुस्लिम जो माइनॉरिटी हैं और आपके सिख हैं या फिर क्रिश्चियन हैं, इन माइनॉरिटीज़ के लिए सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम था। सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम का मतलब होता है कि वहाँ पे किसी एक कंस्टिट्यूएंसी में जहाँ पे वोटिंग होती है, जैसे मान के चलिए बुलंदशहर है या फिर कोई भी एक कंस्टिट्यूएंसी है जहाँ पे लोकसभा के इलेक्शन होते हैं या फिर आपके एमएलए के इलेक्शन होते हैं, तो जहाँ पे जो लोग होते हैं माइनॉरिटी, वहाँ पे उस माइनॉरिटी कैंडिडेट को ही खड़ा किया जाएगा और केवल माइनॉरिटीज़ ही वोटिंग करेंगे। तो ये था सेपरेट इलेक्टोरेट, किसी एक जाति या धर्म के लोग वहाँ पे खड़े होंगे एज ए कैंडिडेट और वोटिंग भी केवल वही लोग करेंगे और किसी को अलाउड नहीं था। तो ये सेपरेट इलेक्टोरल था, ये ब्रिटिशर्स ने स्टार्ट किया था, ठीक है। उसके बाद अंबेडकर साहब भी बोलते थे कि हमको भी ये सेपरेट इलेक्टोरल दिया जाए। तो ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ था 1931 में लंदन में। तो इस चीज़ का अंबेडकर साहब लेके गए थे कि भाई दलितों को भी सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाए, लेकिन गांधी जी ने मना कर दिया। गांधी जी ने अपोज किया इस चीज़ का कि नहीं, जो आपके दलित हैं वो हिंदू हैं, भाई उनको हिंदुओं से क्यों अलग किया जाएगा, क्यों उनको अलग से एक सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाएगा। तो बोले कि सब समान है और सबको एक साथ रह के ही वोटिंग कराना है। बट अंग्रेज कहाँ मानने वाले थे, उनकी तो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी है, <laughs> इसलिए उन्होंने ऐलान कर दिया कि भाई दलितों को भी सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन गांधी जी थे, उन्होंने राष्ट्रपिता थे, उन्होंने अनशन पे भूख भूख के अनशन पे बैठ गए वो, उन्होंने बोला कि नहीं ये नहीं होने दूंगा मैं। तो ये बहुत बड़ा इशू बन गया। तो जो बाबा साहेब अंबेडकर सपोर्ट कर रहे थे कि मुझे सेपरेट इलेक्टोरेट चाहिए, बाबा साहेब अंबेडकर को ये लगने लगा कि कहीं अगर गांधी जी को कुछ हो गया तो दलित और ज़्यादा बदनाम हो जाएंगे। इसीलिए 1932 में एक पूना में पैक्ट हुआ, पूना वहाँ पे पैक्ट हुआ कि ये सेपरेट इलेक्टोरेट की जो डिमांड है उसको आ, दोनों अपना दोनों लोगों ने अपनी बातें थोड़ी सी कम करी और एक समझौता हुआ कि सेपरेट इलेक्टोरेट इनको नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये पूना पैक्ट था। इसके बाद एक टाइम आता है 1935 में, जब बाबा साहेब को लगता है कि अभी भी हिंदू धर्म में कुछ बदलाव नहीं आ रहे हैं, तो उन्होंने परेशान होकर बोला हो या जैसे भी कि मैं हिंदू धर्म में पैदा तो हो गया हूँ लेकिन मरूंगा नहीं, क्योंकि इसमें चेंजेस की ज़रूरत है और लोग चेंजेस नहीं करने दे रहे हैं, है ना। तो ये था कुछ पूना पैक्ट के बाद 1935 में जो घटना हुई। इसके बाद बात करते हैं, ये तो हो गया सोशल रिफॉर्म की तरह। अब बात करते हैं पॉलिटिकल लीडर या फिर उन्होंने अपने देश के लिए स्पेशली जब वो पावर में आए तो क्या उन्होंने किया। तो उनको सबसे पहले ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन बनाया गया। कई सारी जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली थी, जो आपका संविधान लिखने के लिए हमारी जो असेंबली बनी, उसमें एक कमेटी थी ड्राफ्टिंग कमेटी, जो कि उसके लेखन का कार्य कर रही थी, ठीक है। तो उसको उसमें सात मेंबर थे, जिसमें से चेयरमैन जो थे हमारे बाबा साहिब Bhimrao Ambedkar थे। तो उनमें जो मेन काम था, क्योंकि जो छः अदर मेंबर्स थे उनमें कोई अमेरिका चला गया, किसी ने रिजाइन दे दिया, कोई बीमार हो गया, तो ऐसे करके जो मुख्य बचे थे वो बाबा साहेब भी बीमार थे, लेकिन उन्होंने पूरा बोझ अपने कंधे पर ले लिया और ड्राफ्टिंग कमेटी को हेड किया। उस टाइम पे आपके कंस्टिट्यूएंट असेंबली के जो चेयरपर्सन थे, प्रेसिडेंट थे, वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उन्होंने बोला था कि मैं जानता हूँ कि बाबा साहेब Bhimrao Ambedkar ने पूरे दृढ़ता के साथ जितना इसको कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए मेहनत की है वो शायद और कोई नहीं कर सकता था, उन्होंने ये बोला था। ठीक है, एक बी एन राव आप कभी सुना होंगे, तो बी एन राव जो थे ना वो एक एडवाइजर थे इस ड्राफ्टिंग कमेटी के। मतलब बी एन राव क्या करते थे, देश देश जाके पूछ के आते थे कि भाई क्या जूरिस्ट से मिलते थे, जो कानून के नॉलेज रखने वाले लोग थे हर देश में, उनसे मिलके कुछ चीज़ें उनकी अडॉप्ट करते थे, वहाँ से दूसरे कॉन्स्टिट्यूशन से लेते थे और सारी चीज़ों को लिख के बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को उन्होंने आके दे दिया, जिसको लेके बाबा भीमराव अंबेडकर ने दो साल तक इधर उधर उस फाइल को उसमें इम्प्रूवमेंट करके लोगों के सामने प्रेजेंट किया। और ऐसे वो भीम, जो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर हैं, इसलिए उनको फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स बाबा बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने उस कॉन्स्टिट्यूशन में किए जब वो लिखा जा रहा था। एक उन्होंने हिंदू कोड बिल करके भी एक जब वो पहले 1950 में गवर्नमेंट बनी थी इंडिया की, तो वो लॉ मिनिस्टर लॉ मिनिस्टर बने थे, आ, कानून मंत्री बनाए गए थे नेहरू गवर्नमेंट में। Dr Bhimrao Ambedkar हैं, उनको लॉ मिनिस्टर बनाया गया। तो उन्होंने वहाँ पे हिंदू कोड बिल लेके आए थे वो, लेकिन बहुत ज़्यादा प्रतिशोध आया, इस वजह से वो पास नहीं हो पाया था उस टाइम पे। यहाँ तक कि नेहरू जी भी उसको सपोर्ट करते थे, लेकिन बाद में उन्होंने अपने पैर वापस खींच लिए। उसमें काफ़ी जो है इम्प्रूवमेंट थे, हिंदू धर्म में कुछ कुरीतियाँ थी उनको उन्होंने इम्प्रूवमेंट किया था। बाद में उसी हिंदू कोड बिल को यूज़ करके स्वयं नेहरू जी ने वकालत करके उन बिलों को बाद में पारित करा दिया गया, तो काफ़ी इम्प्रूवमेंट हुए। आप डीपली बहुत ज़्यादा आपको मिल जाएगा, आप पढ़ सकते हैं उन बिल्स के बारे में भी, क्या क्या बिल थे वो। और उसके बाद 1956 में उन्होंने बुद्ध धर्म अपना लिया। ये उन उनकी इच्छा थी बुद्ध धर्म अपनाने की, उनको कुछ लगा कि उनके साथ समानता का व्यवहार नहीं किया गया, इसलिए उन्होंने बाद में बुद्ध धर्म अपना लिया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आज की डेट में भी हिंदू धर्म को छोड़ा जाए या समाज को बांटा जाए। तो मेरा मतलब ये है कि जो कुरीतियाँ थी हिंदू धर्म की, वो कानून के तहत वो हटा दी गई हैं, अब काफ़ी इम्प्रूवमेंट हो चुके हैं। अब इस समय समाज में हर आदमी को इक्वलिटी, समानता के साथ रखा जाता है, कानून भी समानता देता है, हर चीज़ की समानता देता है, लिबर्टी देता है, फ्रीडम देता है। तो मैं कहूँगा कि इस समय समाज को एकजुट होकर ही रहना चाहिए, इसको अलग अलग ना तोड़ा जाए। और, और 1956 में ही न्यू दिल्ली में उनकी मृत्यु हो गई। तो ये था कुछ बाबा भीमराव अंबेडकर के बारे में, Dr Bhimrao Ambedkar. तो ये वीडियो बनाने का मेरा जो मोटिव है, ये नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से था, लोगों को पता चले कि भाई किसी ने इतना महान कार्य किया है तो उसको, उसके बारे में सबको पता होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम उसको जाति धर्म के बारे में डिस्क्रिमिनेट करते रहें। मैं तो कहता हूँ सब जातियाँ सब धर्म बराबर हैं, है ना। तो इसीलिए किसी महान आदमी के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, खासकर एक इंडियन को। केवल स्टूडेंट के लिए जानना ज़रूरी नहीं है, हर उस आदमी को जानना ज़रूरी है जो एक समाज में रहता है और समाज में उसको इक्वेलिटी चाहिए, है ना, लिबर्टी चाहिए बोलने की। बाबा साहेब Bhimrao Ambedkar ने ये भी दिया था, फ्रांस क्रांति हुई थी तो वहाँ पे उन्होंने बताया था कि इक्वेलिटी, लिबर्टी और ये आपको कैसे हर एक आदमी के जीवन में आनी चाहिए। वहाँ से भी उन्होंने कुछ चीज़ें अडॉप्ट करी थी, कुछ चीज़ें फ्रेंच क्रांति से भी उन्होंने ली थी, है ना। तो हर आदमी को समानता, समानता का अधिकार मिले, हर आदमी को फ्रीडम हो, ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए हर आदमी को, क्या-क्या हमारे अधिकार हैं, ठीक है। तो एक महान आदमी के बारे में जानने के लिए आपको उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने ये वीडियो बनाया है कि सब आदमी को ये बात पता चले, है ना। तो thank you, अगर कुछ गलती हो तो माफ़ करें। तो, अ, मैंने यार बड़ी जल्दी में ये वीडियो बनाई है, तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगे तो लोगों को शेयर करें, अ, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर करें, खासकर वो आदमी को जो इस वीडियो के बारे में या बाबा Bhimrao Ambedkar के बारे में जानना चाहता है, तो ज़रूर इस वीडियो को, अ, शेयर करें आप उन दोस्तों के साथ। Thanks for watching, और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कुछ अच्छा सा कंटेंट लेकर आएंगे। Thank you.